हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, जय श्री राम। मैं सूरज आपका स्वागत करते हैं हमारे इस चैनल पर। दोस्तों, जैसे कि आप हो सकता है कि हमारे वीडियो देखते होंगे और नहीं भी देखते होंगे, अगर नहीं देखते होंगे तो थोड़ा सा देखिए कि हम किस मुद्दे पर, किस टॉपिक पर बात करते हैं। तो अक्सर हम अपने वीडियो में देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे वीडियो में जो कमेंट्स आते हैं उसमें लिखा रहता है कि मैं अंधभक्त हूँ, लेकिन उन चुतियों को यह नहीं बुझाता कि वो लोग क्या कर रहे हैं जो साला बरसों से भारत को बर्बाद करने के लिए जी जान मेहनत कर रहे थे, हिंदुओं को बर्बाद करने के लिए जी जान जो कांग्रेस मेहनत कर रही थी, जिस पार्टी में सिर्फ और सिर्फ परिवारवाद को देखा गया। आप देखते हैं कि किस तरह से, खैर अभी तो कांग्रेस के अध्यक्ष के लिए नया व्यक्ति आ गया है, अध्यक्ष बना हुआ है, लेकिन पहले जो कांग्रेस अध्यक्ष पद की चुनाव होती थी उसमें अक्सर देखा जाता था कि पहला नंबर के उम्मीदवार राहुल गांधी होते थे, दूसरा नंबर के उम्मीदवार राहुल गांधी होते थे, तीसरा नंबर के उम्मीदवार राहुल गांधी होते थे, चौथा नंबर के उम्मीदवार राहुल गांधी होते थे, पांचवा नंबर के उम्मीदवार राहुल गांधी होते थे। यानी कि कांग्रेस पद के लिए, कांग्रेस में अध्यक्ष पद के लिए सिर्फ और सिर्फ एक ही चॉइस था और वो था राहुल गांधी। लेकिन आज भारत में गुलामी करने के लिए बहुत से लोगों की आदत हो चुकी है जो कि आज कांग्रेसी कहलाते हैं, लेकिन आज वो लोग कतई नहीं देखते हैं कि कांग्रेसी बनने के चलते वो किस तरह से देशद्रोही का भी साथ दे रहे हैं। उन्हें ये चीज़ समझ में नहीं आ रहा है। आप देखते हैं कि किस तरह से राहुल गांधी, राहुल गांधी को इज्जत मिलती, हम उन्हें मानते कि अच्छा नेता है, यदि वो विपक्ष में रह करके कि विपक्ष की बातें करता, जो सरकार में जो नेता है, जो प्रधानमंत्री है, उनको कुछ कुछ मुद्दे पर घेरता जो कि देश के कल्याण के लिए हो सकता था, लेकिन उस पप्पू छाप व्यक्ति के द्वारा हमेशा से भारत का विरोध किया जाता है। विदेशों में जा कर के भारत के प्रधानमंत्री के बारे में गलत सलत बोला जाता है, भारत देश के बारे में गलत सलत बोला जाता है। लेकिन आज भी बहुत सारे ऐसे मानसिक रूप से कमज़ोर व्यक्ति हैं, मानसिक रूप से गुलाम व्यक्ति हैं, जिन्हें कि उसकी यह बात उन्हें अच्छी लगती है और यह कतई नहीं लगती है कि आखिर कोई व्यक्ति अपने देश से जा कर के विदेशों में अपने देश की बुराई कैसे कर सकता है, अपने देश के प्रधानमंत्री के बारे में बुराई कर कैसे कर सकता है। यार कोई भी प्रधानमंत्री यदि तुम्हें पसंद नहीं है, यदि वो तुम्हें गलत लग रहा है, तुम अपने देश में उसे जा कर के घेरो, क्योंकि तुम्हें पावर है, तुम विपक्ष में बैठे हुए हो, तुम्हें उतनी कैपेसिटी है कि तुम उस पर सवाल खड़े कर सकते हो। लेकिन किस तरह से बच्चों की तरह जा कर के नानी के पास यहाँ के बारे में बताना, तो ये बहुत ही गलत है और राहुल गांधी की बहुत ही गलत मानसिकता है। इसके बावजूद भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि उन्हें अच्छा मानते हैं, जो कि उन्हें डूब मरनी चाहिए, शर्म आनी चाहिए कि ऐसा क्यों किया जाता है उन लोगों के द्वारा। उनसे उनकी मानसिक स्थिति इतनी दयनीय हो चुकी है जिसे कि समझाना, उन्हें विकसित करना बहुत ही मुश्किल है, बहुत ही कठिन है।